अस्सलाम वालेकुम। हमने फोर क्वेश्चंस पढ़े थे, उनमें से तीन क्वेश्चंस के EVIDENCE के बारे में हम पढ़ चुके हैं। आज हम लास्ट वाले क्वेश्चंस के EVIDENCE को डिस्कस करेंगे कि हमें उसके आंसर्स किन किन EVIDENCE से मिल सकते हैं, ठीक है। और इसके साथ ही हमारा चैप्टर नंबर थ्री ख़त्म हो जाएगा। What constitute evidence about accuracy of diagnostic and screening test, ठीक है। अच्छा, अब हमारे पास ना, अब हमने देखना है, फॉर एग्जांपल एक पेशेंट हमारे पास आ गया लो बैक पेन का, हमने देखना है कि एस एल आर जो है वो बेस्ट टेस्ट है कि नहीं नर्व रूट कंप्रेशन को चेक करने के लिए, ठीक है। एक हमारे पास एस एल आर है, ठीक है, जो हमारे पास है क्लिनिकल टेस्ट। दूसरा है एम आर आई जो है गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट, ठीक है। मींस गोल्ड स्टैंडर्ड वो टेस्ट है जो ऑथेंटिक टेस्ट है, ठीक है, इसके अंदर कोई एरर नहीं होता और ये हमेशा करेक्ट आंसर देता है। हम क्या करते हैं, कंपैरिजन करते हैं क्लिनिकल टेस्ट का विद द गोल्ड स्टैंडर्ड, ठीक है। और जो क्लिनिकल टेस्ट है उसको मैच करना चाहिए विद द गोल्ड स्टैंडर्ड। अच्छा, अब इसके लिए भी हमें सबसे पहले जो आंसर मिल सकता है क्वेश्चंस का वो मिल सकता है क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन से, बाकी सब की तरह, ठीक है। क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन हम आ, करते हैं use to select better diagnostic test, ठीक है। क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन के थ्रू हम क्या करते हैं, बेटर diagnostic test सेलेक्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर पेशेंट को रोटेटर कफ टीयर है तो हम उसके लिए डिफरेंट टेस्ट परफॉर्म कर सकते हैं, लाइक एम्प्टी कैन टेस्ट है, ठीक है, जिससे हम डिटेक्ट कर सकते हैं कि इसको रोटेटर कफ टीयर है या नहीं। हम कभी भी उसको रिकमेंड नहीं करेंगे कि वो M R I, C T scan या एक्सरे करवाए, जबकि हम एम्प्टी कैन टेस्ट से इसको डायग्नोज कर सकते हैं, ठीक है। और अगर हमें पता है कि ये तीनों टेस्ट एम आर आई और सी टी स्कैन और एक्सरे, ठीक है, ये क्या करते हैं, एक्यूरेट रिजल्ट प्रोवाइड करते हैं, एक्यूरेट टेस्ट हैं फॉर diagnosis, ठीक है। तो फिर हम कभी भी पेशेंट को रिकमेंड नहीं करेंगे कि वो एम आर आई वगैरह करवाए अगर empty can test accurate test है, क्योंकि ये टेस्ट कॉस्टली भी होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर फॉर एग्जांपल हमारे पास पेशेंट आया है फॉल का, ठीक है, तो उसकी बोन के ऊपर कोई वेट नहीं पड़ा, तो हम उसे एक्सरे रिकमेंड करते हैं ताकि उसका जो diagnosis है उसको मज़ीद कंफर्म किया जा सके कि कोई फ्रैक्चर वगैरह तो नहीं है, ठीक है। और क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन जो है ये इम्पोर्टेंट है डिसीजन मेकिंग के लिए, ठीक है, कि कौन सा टेस्ट जो है वो सूटेबल है और कौन सा सूटेबल नहीं है, ठीक है। जब हमें डिसीजन मेकिंग करनी होती है ना पेशेंट को, को डायग्नोज करने के लिए कि हम उसे कौन सा टेस्ट रिकमेंड करें, कौन सा टेस्ट उसके लिए बेस्ट है, तो हम फिर क्या करते हैं, क्लिनिकल ऑब्जर्वेशन के थ्रू जो है वो हेल्प हेल्प ले सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है क्लिनिकल रिसर्च। क्लिनिकल रिसर्च के अंदर क्रॉस सेक्शनल रिसर्च जो है वो यूज़ होती है, ठीक है। क्रॉस सेक्शनल रिसर्च किस तरह यूज़ होती है, फॉर एग्जांपल एक टाइम पीरियड होता है disease का, फॉर एग्जांपल एक टाइम पीरियड disease का एक साल है, ठीक है, वन ईयर है, तो हम क्या करते हैं कि हम इस स्पेसिफिक टाइम के अंदर ही क्या करते हैं, टेस्ट परफॉर्म करते हैं पेशेंट के, ठीक है। फॉर एग्जांपल हमारे पास पेशेंट है एज़मा का, तो हम क्या करते हैं कि हम एज़मा के पेशेंट के अंदर बेस्ट टाइम सेलेक्ट करते हैं जिसके अंदर जो diagnostic test हैं वो हमें बेस्ट रिजल्ट दें, और एज़मा के पेशेंट के अंदर बेस्ट टाइम जो हो सकता है टेस्ट का वो विंटर हो सकता है या फिर समर सीज़न, ठीक है। उसके बाद फॉर एग्जांपल एक पेशेंट की हुई है नर्व रूट कम, मतलब वो आया है हमारे पास उस वक्त जब उसके उसको आ रहे थे नर्व रूट कंप्रेशन के सिम्टम्स आ रहे थे, ठीक है। पेशेंट की हुई है नर्व रूट कंप्रेशन और हमारे पास उस वक्त आया जब उसको नर्व रूट कंप्रेशन के सिम्टम्स आ रहे थे, ठीक है। तो अगर हम उसी वक्त उसके ऊपर एस एल आर परफॉर्म करेंगे तो एस एल आर जो है वो हमें बेस्ट रिजल्ट देगा, लेकिन अगर हम किसी और वक्त परफॉर्म करेंगे तो बाइसनेस वगैरह आ सकती है, ठीक है। उसके बाद इसमें होता है कि जो disease है ना वो हमने देखनी होती है कि उस स्पेसिफिक टाइम फ्रेम के अंदर मौजूद है या नहीं है, ठीक है। कैसे? फॉर एग्जांपल जो है हमारे पास स्मोकर्स हैं प्लस नॉन स्मोकर्स हैं, ठीक है, इनके ऊपर हमने चला दी लॉन्गिट्यूडनल स्टडीज़। लॉन्गिट्यूडनल स्टडी क्या होती है मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया है, ठीक है। तो हमने देखा कि जो लंग कैंसर था वो दस साल बाद डेवलप हो गया उन लोगों के अंदर जो स्मोकिंग कर रहे थे। ये थी लॉन्गिट्यूडनल स्टडी। अब हम अगर स्पेसिफिक टाइम फ्रेम के अंदर देखना चाहते हैं, ठीक है, तो हम देखते हैं कि हमने फाइव इयर्स तक ऑब्जर्व किया लोगों को, ठीक है, तो हमने उन पे क्रॉस सेक्शनल क्रॉस सेक्शनल स्टडी चला दी, ठीक है, और हमने क्या किया कि उनको पाँच साल तक ऑब्जर्व किया स्मोकिंग कर रहे थे जो पेशेंट्स उन लोगों को, ठीक है। तो फिर हम देखते हैं कि कितने लोगों को पाँच साल के अंदर जो है वो लंग कैंसर डेवलप हुआ है। ये हमारे पास है क्रॉस सेक्शनल स्टडी जो हम स्पेसिफिक टाइम फ्रेम के अंदर देख रहे हैं, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल थी मतलब होल द लाइफ चलती है, और जो क्रॉस सेक्शनल है वो स्पेसिफिक टाइम फ्रेम के अंदर, ठीक है। अब वो कहता है कि हम कुछ disease ऐसी ऐसी होती हैं जो जो साइन एंड सिम्टम्स शो नहीं करती, ठीक है, लेकिन जब हम उन पर टेस्ट परफॉर्म करते हैं तो उनके अंदर वो disease मौजूद होती है, ठीक है। लेकिन कुछ disease होती हैं वो साइन एंड सिम्टम्स शो कर रही होती हैं और फिर हम क्या करते हैं उन सिम्टम्स की बेस पे diagnosis दे देते हैं, ठीक है।
जैसे कि कुछ, जैसे मैंने अभी बताया कि disease होती हैं उनके सिम्टम्स शो नहीं हो रहे होते, लेकिन उनके अंदर रेड फ्लैग साइंस शो हो रहे होते हैं। जैसे कि अगर किसी पेशेंट के अंदर वेट लॉस आ रहा है, वेट लॉस हमें पता है रेड फ्लैग साइन है, ठीक है, तो हम उसका कैंसर टेस्ट करवाते हैं तो उसका कैंसर टेस्ट आता है नेगेटिव, ठीक है। लेकिन क्या होता है कि आफ्टर फाइव ईयर उस बंदे के अंदर क्या हो जाता है, डिवेलप हो जाता है कैंसर। तो ये क्या होता है कि disease उस वक्त इस हद तक प्रोग्रेस नहीं की हुई होती कि वो टेस्ट वगैरह में शो हो सके, ठीक है। उस टाइम जो होता है वो सिम्टम्स हिडन होते हैं disease के और बाद में प्रिवेल कर जाते हैं। ये वही बात बताई हुई कि उस वक्त जो सिम्टम्स हैं वो मौजूद नहीं होते लेकिन बाद में सामने आने लग जाते हैं। रेंडमाइज्ड ट्रायल भी हम इसके अंदर यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आता है screening. Screening जो है वो हम टेस्ट परफॉर्म कराते हैं फॉर रिस्क फैक्टर्स। किस तरह? फॉर एग्जांपल <clears throat> हमारे पास एक पेशेंट है, उसके अंदर जेनेटिक हिस्ट्री है ब्रेस्ट कैंसर की, ठीक है, जेनेटिक हिस्ट्री है उसके अंदर ब्रेस्ट कैंसर की, तो हम क्या करते हैं कि उसके अंदर करवा लेते हैं मैमोग्राफी टेस्ट, ठीक है। <clears throat> ये हम टेस्ट परफॉर्म करवा लेते हैं ट्वेंटी फाइव की एज पे, ठीक है। तो क्या होता है कि उसको उस वक्त disease नहीं होती, ठीक है, ना ही कोई साइन एंड सिम्टम आ रहे थे, लेकिन जो उसकी मैमोग्राफी है वो पॉजिटिव आती है at the time of screening, इसलिए जो screening है वो भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद आता है सिस्टमेटिक review. सिस्टमेटिक रिव्यूज़ हमें पता है क्या होता है कि ये जो तमाम रिसर्चेज़ होती हैं ऑथेंटिक रिसर्चेज़, उनकी जो समरी है, उनका जो ओवरव्यू है, उनका जो सम है, उसे हम बोलते हैं सिस्टमेटिक रिव्यूज़।